Hi everyone, Har Har Mahadev. आज मैं आप सभी के साथ full day exam preparation routine share करूंगी। अगर आप इस रूटीन को अच्छे तरीके से फॉलो करते हो तो आपकी प्रिपरेशन the best होगी।
करूँगी।
तो इसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है और पूरे ध्यान से देखना है। So yeah let's start the video. तो हमारा exam day का रूटीन स्टार्ट होता है मॉर्निंग से।
तो
सुबह 8 बजे तक आपको अपने सारे मॉर्निंग के काम कर लेने, नहा धो लेना है, बिल्कुल अच्छे तरीके से रेडी हो जाना है।
और
8 से 9 बजे तक आपको अपना ब्रेकफास्ट करना है और साथ ही साथ आप क्या पढ़ने वाले हैं उस चीज़ की प्लानिंग करनी है। और आप कोशिश करना है कि आप अपने लिए हेल्दी ब्रेकफास्ट बनाएं।
और है।
मैंने तो चाय बना ली है, हाँ ये हेल्दी नहीं है बट कभी कभी अपने मन की भी मान लेनी चाहिए ना, इसलिए मैंने चाय बनाई और साथ में कुछ स्नैक्स लूंगी और अच्छे तरीके से अपना पेट भरने के बाद ही पढ़ना स्टार्ट।
हाँ,
आपको खाली पेट तो बिल्कुल भी पढ़ने के लिए नहीं बैठना है, क्योंकि थोड़ी देर के बाद फिर आपका मन नहीं लगेगा पढ़ाई में।
स्टार्ट करूँगी।
इसलिए आप आराम से पेट भर के ब्रेकफास्ट करिए और उसके बाद पढ़ने के लिए बैठिए। 9 बजे तक ब्रेकफास्ट और अपनी study की प्लानिंग करने के बाद हमारा 9 से 11 बजे तक का study सेशन रहेगा। हम हमारे पूरे दिन को 4 study सेशन में बांटेंगे और इस तरीके से बांटेंगे कि बीच बीच में ब्रेक होगा और हमें बर्डन भी नहीं लगेगा। और मॉर्निंग के इस फर्स्ट सेशन में आपको अपने चैलेंजिंग टॉपिक्स पे फोकस करना है और इस टाइम आपको अपनी एक्टिव study टेक्निक्स का यूज़ करना है एंड कोशिश करना है कि इस टाइम आप फ़ोन से क्लासेस ना ले, फ़ोन को खुद से दूर ही रखें।
और
और 9 से 11 बिल्कुल मन लगा के अपनी study पे फोकस करें और बीच में 5 मिनट का आप ब्रेक ले सकते हैं।
और
11 बजे तक study करने के बाद 11 से 11:15 तक का 15 मिनट का आपको ब्रेक मिलता है। तो इस 15 मिनट के शॉर्ट ब्रेक में आप स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, खुद को हाइड्रेट कर सकते हैं और कुछ स्नैक्स खा सकते हैं, क्योंकि study में अच्छे फोकस के लिए इन सभी चीज़ों का होना ज़रूरी है।
तो हैं
बीच बीच में ब्रेक्स लेना ज़रूरी है। और अब 11:15 से 1 बजे तक का हमारा study का सेकंड सेशन रहेगा और इस टाइम हमने जो सुबह टॉपिक पढ़ा था उसके अलावा दूसरे टॉपिक पे मूव ऑन करेंगे। And at that time engage in active studying method to reinforce your understanding.
अब ऐसा तो होगा नहीं कि हमें सब कुछ ही आता हो, पढ़ते वक्त हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी आने वाली है, तो उन प्रॉब्लम्स को हम कैसे सोल्व करेंगे और कहाँ से क्या सर्च करेंगे, चलो मैं आप सभी को बताती हूँ। आजकल मैक्सिमम बच्चे क्या करते हैं, उनको जो भी प्रॉब्लम आती है वो चैट जीपीटी में सर्च करते हैं, और चैट जीपीटी में सर्च करने के बाद वो बिल्कुल एआई जनरेटेड कंटेंट होता है। चलो मैं चेक करके आप सभी को बताती हूँ। देखो यहाँ पे मैंने वो कंटेंट पेस्ट कर दिया और यहाँ पे चेक फॉर एआई पे क्लिक करके हमें पता चल जाएगा कि हमारा कंटेंट कैसा है।
पे
तो हमारा कंटेंट 100% एआई जनरेटेड है, और अगर हम इसका यूज़ करेंगे तो टीचर्स को भी पता चल जाएगा। इसलिए इसके लिए हम HIX AI HIX bypass का यूज़ करेंगे और वहाँ से हमारे कंटेंट को ह्यूमनाइज करेंगे, और इस तरीके से हमारा कंटेंट बिल्कुल 100% ह्यूमनाइज हो जाएगा। ये सभी टूल्स है जो हमारे कंटेंट को ह्यूमनाइज करते हैं। अब GPT-0 पे चेक करते हैं कि हमारा कंटेंट कैसा है, ये बिल्कुल ह्यूमनाइज।
हैं।
अब एक और टूल पे चेक करते हैं 0 GPT पे।
अब है
यहाँ पे भी हमारे कंटेंट को हम डिटेक्ट करेंगे कि ये ह्यूमनाइज है या कैसा है। तो देखो 0% AI GPT है और 100% ह्यूमन रिटर्न। तो इस तरीके से आप HIX bypass का यूज़ कर सकते हैं।
है।
डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। आप exam के लिए प्रिपरेशन करने बैठे ना, तब जो भी आपको प्रॉब्लम आए तो साथ ही साथ उसका सोल्यूशन ढूंढते चलिए। अब 1 बजे तक के हमारे study सेशन को कंप्लीट करने के बाद हमें 1 से 2 का लंच ब्रेक मिलता है, क्योंकि हमें हमारी बॉडी और माइंड को रिफिल करना भी ज़रूरी है।
है।
उसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप हेल्दी लंच कीजिए। इस 1 घंटे के ब्रेक को आप 3 पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं।
ये
सबसे पहले लंच करिए, और लंच करने के बाद सीधा लेटना तो देखो अच्छा नहीं होता, तो आपका घर का जो भी काम है ना 15 मिनट के लिए उस काम को कंप्लीट कर लीजिए। और ये दोनों चीज़ करने के बाद अपने बचे हुए टाइम पे आप सोशल मीडिया यूज़ कर सकते हैं। इस बचे हुए टाइम में आप जो भी एक्टिविटी करना चाहते हैं ना वो आप कर सकते हैं।
हैं।
खुद को एंटरटेन करना भी ज़रूरी है, उससे ही हमारा फोकस और ज़्यादा इंक्रीज होगा।
2 बजे तक के अपने ब्रेक को एंजॉय करने के बाद 2 से 4 बजे तक का आपका study का थर्ड सेशन रहेगा। At that time we have to focus on a different subject area, practice with past papers और review challenging concept. Past paper से आप अगर प्रैक्टिस करोगे ना तो आपकी प्रिपरेशन इतनी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी कि आप खुद भी नहीं समझ पाओगे। ज़्यादा नहीं, सिर्फ और सिर्फ अगर आप पिछले 3 साल के भी पास्ट पेपर्स की अच्छे तरीके से रिवीजन करते हो, वो सारे क्वेश्चंस अच्छे तरीके से निकाल के देखते हो, खुद से पूछते हो, तो आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो जाएगी। और ये चीज़ मेरी तो हमेशा से ही फेवरेट रही है। 4 बजे तक study करने के बाद अब आपको 4 से 6 का ब्रेक मिलेगा। इस ब्रेक में आपको कुछ फिजिकल एक्टिविटीज़ करनी है। लाइक अगर आप बाहर खेलने जाना चाहते हैं तो वो कर लीजिए, अपने पेट के साथ खेल लीजिए या फिर कुछ और अपने घर के काम करवा दीजिए। और साथ ही साथ आप इस टाइम पावर नैप भी ले सकते हैं। पावर नैप हमारे लिए कितनी बेनिफिशियल है इस चीज़ का तो आप सभी को भी पता है, इसलिए आप दिन में एक बार तो पावर नैप ज़रूर लेना।
और जब आप पावर नैप लेने के बाद उठोगे तो आपको इतनी ज़्यादा एनर्जी फील होगी अपनी बॉडी में। और फिर फटाफट से आप अपने फेस को वॉश कर लेना और दोबारा से पढ़ने के लिए लग जाना। अब आपका 6 से 8 बजे तक का study का फोर्थ सेशन रहेगा। और अब आपको इस 2 घंटे के study सेशन को 2 पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है। पहले 1 घंटे में आप अपने नोट्स को रिव्यू करेंगे और नेक्स्ट 1 घंटे में आप खुद के साथ क्वीज करेंगे। जो की पॉइंट्स है खुद से पूछेंगे, खुद को सुनाएंगे, हाथ रख के पढ़ेंगे या फिर बोल बोल के पढ़ेंगे। और ये ट्रिक देखना, ये ट्रिक आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। जब आप exam दोगे ना तो इस टाइम आप जो जो खुद से क्वेश्चन पूछ रहे होंगे और वो क्वेश्चन आएंगे तो आपको आंसर फटाक से याद आएगा। इसलिए इस 2 घंटे की study को बिल्कुल फोकस के साथ करना और उसके बाद आप नहाने के लिए चले जाना, क्योंकि नहाने के बाद आपको जो अच्छा रिलैक्सेशन महसूस होगा ना वो बहुत ज़्यादा ठीक रहेगा आपके लिए। नहाने के बाद डिनर करना और फिर थोड़ा सा ब्रेक लेना और उसके बाद दोबारा से अपनी बुक उठा के पढ़ने के लिए बैठ जाना। इस टाइम आपको एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं पढ़ना है, पूरा दिन आपने जो जो पढ़ा है उसकी थोरोली रिवीजन करनी है। 1 घंटे में आपकी रिवीजन हो जाएगी और रिवीजन करने के बाद आपको फ़ोन को नहीं उठाना है, आपको बिल्कुल आराम से सो जाना है, क्योंकि अगर आप इस टाइम फ़ोन को उठा लोगे तो आपका दिमाग बहुत सारी अननेसेसरी चीज़ों को भर लेगा। इसलिए अपनी study करने के बाद आप आराम से सोने के लिए चले जाना। और डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे WhatsApp channel का भी लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पे भी ज्वाइन हो सकते हैं। और इस रूटीन को आप थोड़ा बहुत अपने काम के हिसाब से आगे पीछे कर सकते हैं। बाय the way ये रूटीन बेस्ट रहेगा आपके लिए। So yeah guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Har Har Mahadev.